गुड मॉर्डिंग डियर स्टुडेंट्स आज एबनॉर्मल साइकोलजी में पार्ट वन ओनर्स और पार्ट टू सब्सिडिरी दोनों ही छात छात्राओं के लिए एक विशे एक टापिक शुरू कर रहा हूं जिसको कहा जाता है द्यानिक जीवन की मोनो विक्रितियां प्साइको पैथोलोजी ऑफ एवरी डे लाइफ तो ब्यक्ति गल्ति करता है उससे भूलें होती है प्रती दिन ये भूलें उसका जो एक कॉमन विशेष्था है ब्यक्ति का यह एक कॉमन विशेष्था है कि गल्ति करना गल्ति होना उससे तो इस तरह की गल्तियों को ब्यक्त यदि उसमें सुधार ला देता है जैसे कभी-कभी गलतियां करता है ब्यक्ति और उसको तुरुत एहसास हो जाता है उसको तुरुत इस बात का ग्यान हो जाता है कि हमसे कोई गलती हुई है और उस गलती को वह सुधार कर लेता है तो जिस गलती का एहसास जिस गलती के बारे में जानकारी ब्यक्ति को हो जाए वह द्यानिक जीवन ये मनोविक्रिती का अंतरगत नहीं आता है मनोविक्रिती का अंतरगत वही गलती आती है जिस गलती को करने के बाद भी ब्यक्ति को एहसास नहीं हो ब्यक्ति को यह पता नहीं चले कि यह गलती मैंने की है यदि कोई ब्यक्ति उसको यह बतलाता है दूसरा ब्यक्ति यदि बताता है कि तुमने यह गलतिया की है तो वैसी परिस्थिती में भी उसके उस गलती के कारण की जानकारी उसे नहीं होती है कि उसने इस तरह की गलती क् यह जो भूले हैं इसी को हम विक्रिती कहते हैं इसी को हम साइको पैथोलोजी कहते हैं मनोविज्ञान के अंतरगत और सामान मनोविज्ञान के अंतरगत इसी साइको पैथोलोजी का ध्यान किया जाता है इसमें Fred ने 1914 में 1914 में एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था Psychopathology of Everyday Life Psychopathology of Everyday Life में Fred ने बहुत सारी गलतियां या दैनिक जीवन की भूलों का चर्चा किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हमारी कोई भी गलती हमारी कोई भी दैनिक जीवन की भूल बिना किसी कारण की नहीं होती है जब आदमी कोई ब्यवार कर देता है जब कोई गलती करता है कोई भूल करता है और जब उससे पूछा जाता है कि आपने यह क्यों किया तो हम यह कहके उस बात को टाल देते हैं कि यह संजोग बस हो गया, यूँ ही हो गया, इसका कोई कारण नहीं है लेकिन फ्रैड ने कहा कि ऐसा कोई भी बेवहार हमारा नहीं होता है जिसका कोई कारण नहीं हो हर बेवहार के पीछे कोई न कोई कारण अवस्य होता है भले ही उस कारण की जानकारी हमें हो या नहीं हो लेकिन उस बेवहार के पीछे उसका कोई कारण होता है तो यदि हमको उसके कारण की जानकारी नहीं है तो निश्चित रूप से वह ब्यवहार, वह भूल, वह जो हमारी गल्ती है वह और चेतन से गाइड हो रही थी और चेतन के दमित विचार, कामों की इक्षाएं, अत्रिप्तिक इक्षाएं, कोई बिरोधी स्वरूप या किसी तरह का कोई आकरामक प्रविर्ती ये सब जो होती हैं, जो हमारे और चेतन में दमित रहती हैं, ये दैनिक जीवन के भूलों के माद्याम से, दैनिक जीवन की गल्तियों के माद्याम से, ये सारी जो गल्तियां हैं, या दैनिक जीवन में ये जो भूले हैं, वह और चेतन की वे दमित बिचार ही हैं, वे दमित इक्षाएं हैं वो अकामुक एक्षाएं हैं जो द्यानिक जीवन के भूलों के माध्यम से अपनी पूर्ती करती हैं अपना फुल्फिल्मेंट करती हैं तो फ्रैड ने कुछ द्यानिक जीवन की भूलों का एक लिस्ट तैयार किया है उन्होंने कहा है कि किस किस तरह की द्यान इसका कोई कारण नहीं है बस हो गया लेकिन फ्राइड ने कहा कि नहीं हर गलती के पीछे हर हमारी भूल के पीछे कोई ने कोई मनवज्ञानिक कारण है अचेतन की दमित विचार है और उसकी अभिव्यक्ति हमारे दैनिक जीवन के भूलों के माध्यम से होता है तो उसमें पहला जो उनकी यह है वह है नामों का भूलना प्राया हम ऐसा देखते हैं कि हम किसी परिचित व्यक्ति किसी परिचित अस्थान किसी परिचित वस्तू का नाम भूल याते हैं हमें उस ब्यक्ति का नाम अच्छी तरह से याद है हम उस ब्यक्ति के साथ काफी दिन गुजारे भी हैं उस ब्यक्ति साथ हम रहे हैं उस अस्थान पर हम गए हुए हैं लेकिन कभी कभी होता है कि हम उसके नाम को भूल जाते हैं क्यों होता है ऐसा ऐसा इसलिए होता है कि कुछ चीजें तो ऐसी होती है जो भूल तो गए वह औस्थाई होता है अस्थाई नहीं होता है वह भूल औस्थाई होता है नाम हम उसका भूल जाते हैं लेकिन कुछ देर के बाद हमको उसकी याद आ जाती है उसके नाम की याद आ लेते हैं को अस्थान अमुक था कोई घटना इस डेट को घटी थी हमको याद आ जाता है लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती है कुछ हमारी गलतियां नामों का भूलना वगरे कुछ ऐसा होता है जिसको लाइक प्रियास के बाद भी हम उसको फिर से रिकॉल नहीं कर पाते हैं हम उसको याद नहीं कर पाते हैं इसका कारण है होता है और चेतन की दमित जाए उस ब्यक्ति से कुछ कोई ना कोई ऐसा बिटर एक्सपिरियंस कुछ इस तरह की घटनाये कुछ इस तरह की यादें उस ब्यक्ति से जूड़ी रहती हैं जो कि हमें उसके नाम को भूलने के जो उनकी पुस्तक है उस पुस्तक में बहुत सारे स्टांप दिये हैं बहुत सारे उदाहरण दिये हैं और उदाहरणों के द्वारा उन्होंने बताया है कि कैसे हम नाम को भूल जाते हैं कैसे हम उस अस्थान के नाम को भूल जाते हैं उसके पीछे क्या क्या कारण है तो कार और चेतन में दमित विचार हमारी और चेतन में जो हमारी आक्रामत परविर्थी है उस ब्यक्ति को हम भूलना चाहते हैं उस ब्यक्ति से हम नफरत करते हैं उस ब्यक्ति से उस ब्यक्ति को हम याद रखना नहीं चाते हैं इसलिए हम भूल जाते हैं तो नामों के भूलने के अंतरगत यही आता है कि हमारा जो हम किसी ब्यक्ति का किसी अस्थान का नाम एदी भूलते हैं तो उसमें हमारी और चेतन की अत्रिप्तिक चाहें ही होती हैं और चेतन के कारण ही हम उस नाम को भूलते हैं और उसक हम लाक प्रयास करने के बावजूद भी फुना हम उसको रिकॉल नहीं कर पाते हैं उसी तरह से दूसरा है ये बोलने की भूल पहला है नामों की भूल और दूसरा है बोलने की भूल प्राया हम देखते हैं कि प्राया है हम देखते हैं कि कुछ ऐसी भूले होती हैं बोलने की जो खुद हम आश्चर्च करने लगते हैं उन भूलों पे बोलना कुछ चाहते हैं बोल कुछ और जाते हैं जैसे हम कुछ और बोलना चाहते हैं और बोल कुछ और जाते हैं इसके लिए मेरिंगर एंड मेयर मेरिंगर एंड मेर ने कहा है कि यदि बोलने की जो भूले होती है प्रायह सब्दों की जो धोनिया होती है उनमें यदि समानता हो तो ये बोलने की भूल हो जाया करती है ये मेरिंगर और मेर का ये कतन है उनका ये कहना है कि यदि बोले गए सब्दों के धोनियों में यदि समानता हो तो ब्यक्ति बोलने की भूल कर दिया करता है लेकिन फ्रैड ने इस बात को न का रहा है फ्रैड ने कहा है कि नहीं ऐसी बात नहीं है कि धोनियों की समानता के कारण हम बोलना कुछ चाहते हैं बोल कुछ और जाते हैं उन्होंने फ्रैड ने कहा कि इन गलतियों के पीछे भी हमारा औचेतन है हमारे औचेतन की दमित एक्छाएं है औचेतन के इनके अनुशार गलतियां भी ब्यक्ति के औचेतन से ही गैड होती है औचेतन में जो विचार दमित रहते हैं वही विचार बोलने के माध्यम से आ जा हैं कि हम ऐसा ऐसी बाते कैसे ब्राउन ने एक बहुत ही सुंदर उधारण दिया है बोलने की भूल के समन्द में उनका एक मित्र था जिसको बहुत गर्व था अपने आप पर कि मैं अपने मित्रों में सबसे ज़्यादा काबिल हूं मैं सबसे ज़्यादा जानता हूं वह अप उसने उससे उसको बोलना था कि मैं इस महान लेख पर अपना तुक्ष बिचार पर कट कर रहा हूं लेकिन उस बात को वह नहीं बोलके बलकि बोला कि इस तुक्ष लेख पर मैं अपना महान विचार ब्यक्ष कर रहा हूं यहां पर ठीक उसका उल्टा यानि कि उसके ब्याम था वह सामने आ गया इस तरह से फ्रैड ने कहा है कि और चेतन की जो दमित इक्षाएं होती हैं वही हमारे बोलने की भूलों के माध्यम से उजागर होती हैं उसी तरह से जो तीसरा तीसरा जो यह है उसको कहते हैं पहचानने की भूल वह जो है पहचानने की भूल है जैसे और पीछे से आप उसको आवाज देते हैं अपने मित्र के नाम से उससे आवाज देते हैं या किसी ब्यक्ति को आप किसी अपने मित्र की तरह पहचान के उसके नाम को आवाज देते हैं या उसके कंदे पर जाके पीछे से हाथ रख देते हैं ये सारी जो बाते होती हैं वे भी और चेतन की दमित इक्षाओं के कारण होती हैं जब हम आप उसको पहचाने की भूल करते हैं जब उस पे अपने हाथ रखते हैं या उसके नाम से पुकारते हैं तो जब वो अबयक्ति पीछे मुण के देखता है तो आप सौरी कह देते हैं और यह कहते हैं कि यह अनायास हो गया है पर अंतु फ्रैड ने कहा है कि यह अनायास नहीं होता है बलकि इसके पीछे हमको मित्र से मिलने की जो हमारी इक्षा है वो प्रबल इक्षा है वो जाहिर होती है यानि कि और चेतन के दमित विचारों के कारण ही उन विचारों के का वारन ही हम पचानने की भूल करते हैं उसी तरह से अगला है लिकने की भूल अकसर ऐसा देखा जाता है कि व्यक्ति लिखना कुछ चाहता है। हम लिखना कुछ और चाहते हैं और लिख कुछ और जाते हैं फिर उसको काड़ते हैं फिर दूसरा सब्द लिखते हैं तो इस तरह से जो लिखने की भोल होती हैं कि हम लिखना कुछ और चाहते हैं और लिख कुछ और जाते हैं इसमें भी हमारा जो अचेतन का दमित विचार ह वही उजागर होता है उसमें भी ब्राउन ने एक उधारण दिया है कि एक मरीज जो डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने जब उसको प्रिस्काइब कर रहा था तो उस मरीज ने कहा कि डॉक्टर इतना बड़ा पिल्स मत देना जिसे मैं निगल न सकूँ है यह जो लिखने की भूल है उसने ऐसा लिखा उसके पास डॉक्टर के चाहता था कि इसा इसा लंबा चोड़ा कोई बिल मत दे जाना जिसका मैं वहन नहीं कर सकूँ उसी तरह से कोई ब्यक्ति किसी को पत्र लिख रहा हो किसी मित्र को पत्र लिख रहा हो अपने पत्नी को पत्र लिख रहा हो अपने किसी दूसरे किसी अपने हमदार्द को पत्र लिख रहा हो और उस पत्र में वह बहुत सारी गल्तियां करता हो बहुत सारे कटिंग करते हो परन्तु किसी कारण वस वह लिख रहा है तो उस कारण से ये सारी गलतियां होती हैं तो जो लिखने की भूल है वह भी एक अचेतन के दमिच विचारों के कारण ही होता है उसी तरह से छपाई की भूल है प्रेस जो होता है प्रेस जहां छपाखाना होता है वहां भी आप देखेंगे कि एक बार में कभी कभी किसी ब्यक्ति के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें छप जाती हैं जो की नहीं छपना और वैसी परिस्थिती में बहुत सारे लोग यदि उस गलती को नहीं देख पाते हैं इसका अर्थ होता है कि वह उस चापाखाना में काम करने मारे सारे लोग उस ब्यक्ति के बारे में उस गलत ओपिनियन रखते हैं उसके बारे में उनका जो मनुविर्ती है वह पोजिटि यानि कहने का मतलब कि बहुत सारे लोगों के से हो करवा गुजरता है और किसी का भी उस गलती पे नजर नहीं जाता है इसका अर्थ होता है कि सारे उस चापाखाना में काम करने वाले सारे लोगों की मनुविर्ती उस ब्यक्ति के प्रतिकुल रहा जिसके कारण की इस तरह क कि गलती हुई उसी तरह से दूसरी जो दनिक जीवन की भूल है वह किसी बस्तु को बे जगा रख देना हूँ आप अक्सर देखते हैं कि कभी-कभी हम किसी चावी के गुच्छे को ऐसा रख देते हैं लाख प्रयास करते हैं बहुत खोज बिन करते हैं इसके बाद यूँआ नहीं मिलता है कभी-कभी किसी के द्वारा दी गई बस्तु किसी ने कोई बस्तु दी और उस बस्तु को हम ऐसे जगए और रख देते हैं और उस बस्तु को जब वह ब्यक्ति मांगने लगता है, जिस ब्यक्ति ने हमको बस्तु दिया था, जब वह मांगने लगता है, तो और उस बस्तु को जो हम खोजने लगते हैं उसको देने के लिए, तो हम नहीं खोज पाते हैं, हमें नहीं मिलता है, लाख प्रयास हम करते हैं बहुत सारा हम प्रयास करते हैं उसके लिए पूरे घर को छान मारते हैं देखने देखते हैं कि कहां वह अबस्तू है लेकिन नहीं मिलता है लेकिन जब उसके उपयोगिता समाप्त हो जाती है जब वह मांगने वाला बैक्ति चला जाता है जब वह भूल जाता है देने वाला जिसने दिया था वाबस्तू तो वाबस्तू एक एक हमें घर में ही कहीं मिल जाता है तो यह क्यों होता है यह इसलिए होता है कि चाहे तो हम उस बस्तू को देना नहीं चाहते थे आगे वाले वाले व्यक्ति को हम देना नहीं चाहते थे इसलिए और नहीं तो कुछ चीजें ऐ इसी होती हैं जो हम बेजगा रख देते हैं और हम खुद उसके लिए परशान हो जाते हैं वह नहीं मिलता है तो यह सारी जो भूले होती है यह जो बस्तू को बेजगा रख देने की जो भूल होती है यह भी इस कारण से होती है कि हम उस बस्तू को हमारे उस बस्तू से इतना लगाव है कि हम देना नहीं चाहते हैं या चाभी का गुच्छा वगरा जो है वह इसलिए हमसे बेजगा रखा जाता है कि उस चाभी के गुच्छे से जो ताला खुलता है उस ताले के अंदर कोई ऐसी बस्तू रखी हुई है जो कि हम किसी को देना नहीं चाहते हैं उसको हम उसको खोज नहीं पाते हैं, वह बस्तू समय पे नहीं मिलता है, उसी तरह से जो मैंने पता रहा था जो आपको कि पहचानने की भूल, पहचानने की भूल में भी कभी-कभी ऐसा होता है, उसमें आप जोड़ लेंगे इस बात को, पहचानने की भूल के अंतरगत भी कभी-कभ दिखाई नहीं देह थे तो बलाग झाल मन में हमेसा इस डर भना रहता था कि जब भी वो बियक्ति हमको मिलेगा तो अनिशीtı तूप से अपने पैसे का डिमांड करेगा, अपना पैसा मांगेगा, तो इसलिए हम अच्छे तन मन से उस ब्यक्ति का सामना नहीं करना चाहते थे, इसलिए वो ब्यक्ति सामने रहने के बावजूद भी दिखाई नहीं देता था, हमको पाचान में नहीं आता था, उसी तरह स अन्य जो भूले हैं उसमें अंजाने में बहुत सारी और भी भूले हो जाया करती हैं अंजाने में बहुत सारी ऐसी भूले होती हैं जैसे कि किसी क्रिया को हम जो करते हैं जो नहीं करना चाहिए था उसको कर देते हैं किसी ब्यक्ति को कोई बस्तू देना है उसको नहीं देकर किसी दूसरे ब्यक्ति को दे देते हैं किसी बस्तू को किसी ब्यक्ति को जिस नाम से बुलाना होता है उस नाम से नहीं बुला के किसी दूसरे नाम से बुला लेते हैं तो ये सब जाओ अन्य भूलें हैं द्यानिक जीवन में, ये सारी भूलें भी हमारे और चेतन की दमित एक्छाएं, हमारी जो आकरामक प्रविर्तियां होती हैं और चेतन के अंदर, या हमारी जो कामू की एक्छाएं होती हैं, हमारी जो ऐसी अत्रिप्त एक्छाएं होती हैं जिन अतिफ्त इक्षाओं की पूर्ती हमारे दैनिक जीवन में नहीं हो पाती हैं वे इन दैनिक जीवन के भूलों के माध्यम से इन दैनिक जीवन में की गलतियों के माध्यम से ये सारी भूलें ये सारी जो इक्षाओं हैं उनकी संतुस्ति हो जाती हैं यानि कि यह एक तरह स यह हमारे मानसिक मनो रचना का काम करता है जिससे हमारी मानसिक तनाव कम हो जाती है अब हम यहीं पर यह चैप्टर आपका सवाप्त होता है द्यानिक जीवन की भूले साइको पैथलोजी ओफ एबरी डे लाइफ दूसरे दिन हम किसी दूसरे चैप्टर के से के बारे में आपसे चर्चा करेंगे तब तक के लिए आपको बहुत सारी सूपकाने धन्यवाद ही मेरी कामना है आपसे थैंक यू